नमस्कार, मैं हूं शिखा विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं Khabri Madhya Pradesh. तो चलिए चलते हैं आज की खबरों की ओर। उज्जैन में अब पौधों के बीच शिवलिंग के होंगे दर्शन। गुजरात के केवड़िया की तर्ज पर महाकाल नगरी उज्जैन में एक ऐसा वन विकसित हो रहा है जिसमें शिवलिंग आकार का प्लांटेशन होगा, यानी पौधों में शिवलिंग के दर्शन होंगे। इसी तरह भारत माता की आकृति भी प्लांटेशन से बनाई जाएगी। विक्रम विश्वविद्यालय ने इसके लिए तेरह एकड़ जमीन उपलब्ध कराई है। प्रशासनिक संकुल के सामने अनूठा महाकाल सांस्कृतिक वन विकसित हो रहा है। वन विभाग इस पर करीब 30 फीट ऊंचा भव्य द्वार और बाउंड्री वॉल बना रहा है। साथ ही पौधे भी लगाए जा रहे हैं। खास बात यह है कि भारत के नक्शे में देश के 25 राज्यों के विद्यार्थी अपने राज्य से पौधे लाकर लगाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के 2004 में सांस्कृतिक वन की नींव रखी थी। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री ने अपने नए सरकारी बंगले का नाम रखा मामा का घर। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में अपने नए सरकारी बंगले का नाम मामा का घर रखा है। बुधवार को अपने एक्स पेज पर मामा के घर की तस्वीरें साझा करते हुए मेरे प्यारे बहनों, भाइयों और भांजे भांजियों, आप सबसे मेरा रिश्ता प्रेम, विश्वास और अपनत्व का है। पता बदल गया है, लेकिन मामा का घर तो मामा का घर है। आपसे भैया और मामा की तरह ही जुड़ा रहूंगा। मेरे घर के दरवाजे सदैव आपके लिए खुले रहेंगे। भोपाल की अरेरा कॉलोनी में हुई चोरी का चंद घंटे में हुआ खुलासा। भोपाल की पॉश कॉलोनी अरेरा कॉलोनी में बीते बुधवार की रात अनमोल ज्वेलर्स वालों के घर में छह लाख की चोरी हो गई। तीन बदमाशों ने घर में घुसकर वारदात को अंजाम दिया। घर में मौजूद महिला के गले पर चाकू अड़ाकर लाखों रुपए की चोरी की गई। बताया जा रहा है कि घटना के दौरान घर पर सिर्फ सराफा कारोबारी की पत्नी मौजूद थी। इस घटना की सूचना तुरंत पुलिस को दी गई। इसके कुछ देर बाद ही पुलिस ने अन्य दो आरोपियों को पकड़ लिया है। मन्नत बाबा का जन्मोत्सव कार्यक्रम 6 जनवरी को। मन्नत बाबा श्री हनुत श्री का जन्मोत्सव प्रकट उत्सव कार्यक्रम 6 जनवरी 2024 शनिवार भोपाल में मन्नत बाबा जी के आश्रम ग्राम अब्दुल्ला बरखेड़ी थाना सूखी सेवैया प्रगट हनुमान मंदिर में मनाया जाएगा। कार्यक्रम सुबह साढ़े नौ बजे शाम तीन बजे तक चलेगा। सुबह साढ़े आठ बजे से रथ यात्रा अयोध्या नगर चौराहा से प्रारंभ होगी, जो मन्नत बाबा जी के आश्रम में समाप्त होगी। आरती हवन कार्यक्रम सुबह दस बजे से भजन, गुरु दर्शन, गुरु पूजन तथा आशीष वचन एवं भंडारा डेढ़ बजे से तीन बजे तक होगा। आप सभी सपरिवार इष्ट मित्रों सहित सादर आमंत्रित हैं।
कुत्ते की जान बचाने के चक्कर में युवक की नदी में डूबने से हुई मौत। भोपाल की केरवा नदी में हुई दुर्भाग्यपूर्ण घटना में एक युवक की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि युवक अपने पालतू कुत्ते को केरवा नदी में डूबने से बचाने की कोशिश कर रहा था, तभी उसकी डूबने से मौत हो गई। बता दें कि युवक दो युवतियों के साथ घूमने गया था और साथ पालतू डॉग को भी साथ ले गया था। जब वह नदी पार कर रहे थे तभी डॉग बहने लगा। उसे बचाने के लिए युवक पानी में कूद गया। उसने पीछे युवतियों ने भी छलांग लगा दी थी।
तो ये थी आज की खास खबरें। आगे जुड़े रहिए खबरी के साथ, क्योंकि खबरी की है हर खबर पर नज़र।